लो दोस्तों वेलकम बैक तो माई यूट्यूब चनल एड़ अपडेट आज मैं आपके लिए एक ऐसे कॉलेज का रिवीव देखे आया हूँ जो कि काफी फेमस है अगर हम लो महारास्टर में और मुंबई में पर्टिकुलर्ली बात किये जाए तो इस कॉलेज का नाम है ठाकुर कॉलेज ठाकुर कॉलेज का हम अज पॉर्फ करने वाले है और उसका हम लों सारा इसैसल्स देखने वाले जितना भी हम लों सारा इसमेंट्र है तो जो प्लेस्मेंट है मेनली हमारा जो मेन पैरेमिटर हरता है हर रिव्यू का के यह रिटन आफ इंवेस्मेंट कितना देता है तो उस पर्टिकुलर हम लोग सारे सिनारियो इसके हम लोग चेक कर लेंगे सो विदाउट वेस्टिंग टाम आज का वीडियो शुरू करते है और व साथ इसाथ बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजेगा ताकि आपको मेरे सारे अपकमिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आपको साथ-साथ मिलते रहे तो चलते हैं हम लोग डिरेक्ली मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पर आज का हमारा रिव्यू शुरू करते हैं हम लोग तो कफिकेमपस लिए तो काफ ही हुज़ कामपश है और और जैसे कि यह काफी पूराना केंपस दीज़ लिए जए बहुत ब्यूटिफूल भी अगर मेरे टीज़ इसके बहुत की मेरा मवं इंथऊंडर। में सारे वह अवीं मेरे कर लिए आ कंप्लीन आपनीं आपर लाव यह management studies and research and it is a nec-acreditated college and there is a E grade and this college is tied to different countries of the main universities and all the universities are tied to different universities in this college and if we check the program details we will check the program you will all three programs that is MMS that is master's in management studies then PGDM and then executive course we have available like the video particularly के लिए क्योंकि अभी जस्ट रिसेंट लिए अभी आपका कैप राउंड शूरू होने वाला है तो आपको कालेज के सिलेक्शन के लिए आपको बेटर फेसलेटी मिल जाएगी अगर हम लोग MMS कोर्स के लिए देखते हैं तो यह AICT अप्रूवड कॉलेज है और साथ ही साथ अगर यह मुंबई उनिर्सिटी में कॉलेज आता है तो इसका जो कुभी करिक्लम है वो सारा मुंबई उनिर्सिटी डिसाइड करेगी और इसका जो एड्मिशन प्रोसेस होता है वो DT के के तुरू होता है जैसे कि हर साल DT के के कैप राउंड होता है MBA CET जो MHCET का हम लोग एक्जाम देता है वो एक्जाम के स्कोर्स के वेसिस पे इस कोलेज में एड्मिशन दिया जाता है अगर हम लोग फीस की बात की जाए तो यहां पर 2.57 लेक का टोटल फीस है और यह जनरल के लिए और अधर के इसके लिए यहां पर दिखाया नहीं गया है बट अगर हम 20 टोटल इंटेख है आउट फीच जो उनका 20 परसेंट होजा यहां उसके लॉबी है देन उनके क्लास्रूम्स लैब्स और प्लेग्राउंड एरिया सो यह सारे जो आप एक नॉर्मल कॉलेज से एक्सपेट करते हो वो सारे इस MBA पर्टिकलर MBA कॉलेज से आपको बात हो गई ह प्लेस्मेंट के बारे में कि यह कॉलेज किस तरीके से प्लेस्मेंट करता है और क्या कहें यहां पर प्लेस्मेंट का डीटेल दिया हुआ है अगर हम लोंग वेबसाइट का गर गो थू करते हैं तो यहां पर तो आपको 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 प्लेस्मेंट का उतना जाद डीटेल इस तरीके के सारे कंपनीज यहां पर विजिट कर चुके हैं फिर करते हैं अगर प्लेस्मेंट का हम लोग देखा जाए तो बाहर से अगर मैंने जितना मैं सर्वे किया हूँ तो इस कॉलेज का प्लेस्मेंट आपको 5 लेक्ट बश्याओ लगा के भीच में आपको यह पर आपर अवरेज़ पैकेज का आप एक्सक्त कर सकते हो इसका हीस जाता है नियरब़ और आपको जो सब्सक्राइब कर देता है तो यहां पर अगर हम लोग प्लेस्टिक्स की बात कर देता है तो यहां पर दीर रिक हुई है कुछ 3 years का यहां पर comparison किया हुआ है 2017, 2018 and 2019 batch का अगर यहां पर कौन-कौन से रोल्स प्रोइड किये गए है वह भी यहां पर दिया हुए that is credit manager, senior source analyst इस तरीके से जितने भी roles students को प्रोइड किये गए है after placement उन सब के details यहां पर दिया हुए और students का profile भी यहां पर शेयर की गई है कि कौन से student कितना qualified था like a refresher था कि experience था और उसके बाद में उस पर्टिकलर स्ट्रेंट ने कहां पर internship किया है और कहां पर उसने placement लगा हुए तो इस तरीके का यहां पर भी detail दिया हुए है तो काफी अच्छे तरीके से यहां पर चाह सारी चीज़े दिखाई गई है बट यहां पर जो specific हमें जो दिखना चाहते है यहां पर placement record वह यहां पर clearly mentioned नहीं किया गया है बट हम लोग मेरे research के साब से मैं आपको बता सकता हूं कि यहां पर आपका package 5 lakh to 6 lakh के बीच में आपको average package मिल जाएगा जो सबसे में चीज होती है हमारे अगर college की website पर देखा जाए तो वह होती है NIRF का जो उनका पास में mandatory disclosure होता है वह होता है और उसी के अंदर में हमें सारी में चीजे पता जला जाती तो overall intake यहां पर 240 का दिये रखा है that is of MBA MMS plus PGDM क्यूंकि हर college आजका MMS और PGDM दोनों भी courses चलाता है जो कि MMS DTE कंड़क करता है और PGDM यह खुद से कंड़क कर लेते हैं इसले 120, 120 seats all together यहां पर 240 seats का intake है और अगर students का placement record देखा दया है तो 211 something students placed हो चुके थे 2019 batch का दिया हुआ है यहां पर latest का record नहीं दिया हुआ है overall अगर हम लोग college का review देखे तो फिर यह college average college है अगर आपके पास में repeat का chance है तो आप please repeat कीजे अगर आपके पास में चांस नहीं तो फिर यह college आपके लिए अच्छा साबित हो सकता है because यहां पर average package at least अप 5-6 lakh के बीच में आप expect कर सकते हैं तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आया तो please like button जरूर दबा दीजेगा और चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा साथे साथ बेल आइकन को जरूर दबाद दीजेगा ताक कि आपको मेरे upcoming वीडियो के नोटिफिक्शन थेंक यू कि बार आपको में बार दे खावचिक्शन थे सब्सक्वाब आपको उल से टापको वीडियो के लिएगा एक लिए झाया ही झाया है